नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आलोचना की विशेषताएं या आलोचना के गुण। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है, अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए, पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था आलोचना किसे कहते हैं, आलोचना की परिभाषा एवं आलोचना के प्रकार। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, आप वहां से उसे देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। किसी भी साहित्यिक कृति या रचना को पढ़कर उसके गुण दोषों को प्रकट करना उसकी आलोचना कहलाती है। आलोचना में साहित्यिक रचना का गुण वह दोषों सहित परख की जाती है। क्या करते हैं आलोचना में? जो हमारी साहित्यिक रचना है, कृति है, उसके गुण दोषों की परख करते हैं और फिर उसकी समीक्षा प्रस्तुत करते हैं। आलोचना को समालोचना या समीक्षा भी कहते हैं। याद रखिए, आलोचना के कई नाम हैं, इसमें समालोचना और समीक्षा भी है। डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने आलोचना की परिभाषा दी है। वे कहते हैं, साहित्य क्षेत्र में ग्रंथ को पढ़कर उसके गुण और दोषों का विवेचन करना और उस संबंध में अपना मत प्रकट करना आलोचना है। जैसा कि श्याम सुंदर दास जी ने कहा है कि साहित्य के क्षेत्र में जब हम किसी ग्रंथ, साहित्य कृति या रचना को पढ़ते हैं और फिर उसके गुण दोषों का विवेचन करते हैं तो उसके बारे में हम क्या करते हैं, अपने विचार प्रस्तुत करते हैं, तो उसी को हम आलोचना कहते हैं। अब पढ़ते हैं इसकी विशेषताएं क्या-क्या हैं। पहली विशेषता है, आलोचना के द्वारा किसी रचना का मूल्यांकन किया जाता है। हम इसमें किसी रचना को अच्छे से पढ़ते हैं और उसका मूल्यांकन करते हैं कि उसके क्या-क्या अच्छाई हैं और क्या-क्या बुराई हैं। दूसरी विशेषता है, किसी रचना के गुण दोषों का उद्घाटन किया जाता है। मूल्यांकन के साथ साथ इसमें उस रचना के गुण और दोषों को प्रकट किया जाता है। आलोचना के द्वारा एक ही लेखक या कवि की दो या दो से अधिक रचनाओं का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। इसमें क्या करते हैं हम, एक ही कवि द्वारा लिखी गई दो अलग-अलग या दो से अधिक रचनाओं को लेते हैं और उनमें क्या-क्या समानता है और क्या-क्या असमानताएं हैं, ये सब देखते हैं। उसे तुलनात्मक अध्ययन भी हम कहते हैं। तो ये आलोचना द्वारा ही किया जाता है। अगली विशेषता आलोचना की कि इसमें हम दो अलग कवियों की रचनाओं के मध्य मूल्यांकन किया जाता है। इसमें क्या करते हैं हम, कई बार अलग-अलग कवियों की रचनाएं ले लेते हैं और फिर उन कवियों की जो रचनाएं हैं उनके बीच में क्या-क्या समानताएं हैं, क्या-क्या असमानताएं हैं, किस कौन सी रचना अधिक प्रभावी है और कौन सी कम है, ये सब देखते हैं। अगली विशेषता है, आलोचना करते समय रचना की पूरी व्याख्या और मूल्यांकन किया जाता है। जब हम किसी रचना की आलोचना करते हैं तो हम उसकी पूरी की पूरी व्याख्या करते हैं और उसका मूल्यांकन भी करते हैं। आलोचना के लिए संस्कृत में टीका, व्याख्या और।
काव्य निरूपण सिद्धांत शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो ये जो है वो संस्कृत में प्रयोग किए जाते हैं, इंग्लिश में आलोचना के लिए क्रिटिसिज्म शब्द है। आलोचना शब्द लोच धातु से बना है। याद रखिए, आलोचना शब्द किससे बना है? लोच धातु से। आलोचना का अर्थ क्या है? देखना। आलोचना में आलोचक आलोच्य कृति के विषय में अपना निर्णय देता है। पहले वह आलोचक कृति को अच्छे से पढ़ता है, फिर उसके बारे में समझता है, सोचता है, अपनी बुद्धि से, अपने भाव से निर्णय लेता है और तब उसे प्रस्तुत करता है। आलोचना में विभिन्न युगों के कवियों की प्रवृत्तियों की तुलना करते हैं। कई बार आलोचना में क्या करते हैं हम? अलग अलग युगों के जो कवि हैं, उन कवियों की रचनाओं में जो जो प्रवृत्तियां हैं उनकी भी तुलना करते हैं। इसमें साहित्य और साहित्यकार के रहस्य को उद्घाटित किया जाता है। साहित्य और साहित्यकार के विषय में जो भी रहस्य हैं उन्हें इसके द्वारा उद्घाटित किया जाता है। यह कला साहित्य के क्षेत्र में निर्णय स्थापित करती है। जो आलोचना है वो कला और साहित्य का जो क्षेत्र है उसमें अपना निर्णय देती है। आलोचना के द्वारा किसी रचना की व्याख्या की जाती है और पाठकों के मन पर पड़े प्रभावों को व्यक्त किया जाता है। आलोचना के द्वारा हम क्या करते हैं? जो भी रचना आती है उसे हम अच्छे से पढ़ते हैं, फिर उसकी व्याख्या करते हैं कि वह किस विषय में कब क्यों कैसे कही गई है और फिर पाठकों के मन पर उसका क्या प्रभाव पड़ता है, ये भी हम आलोचना में ही व्यक्त करते हैं। तो आलोचना की परिभाषा और आलोचना के विभिन्न गुण और विशेषताएं हमने इस वीडियो में देखी है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।